तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं ऊपर आ गई हूँ, नीचे का सारा काम ख़त्म हो गया है। कपड़े भी लेकर आ गई हूँ, ये देखिए यहाँ के कपड़े। अब मैं जा रही हूँ सारे कपड़े रस्सियों में डालने के लिए। फिर उसके बाद अयांश को भी तैयार कर दूँगी। इस, इसको भी आज मैं नहला दूँगी क्योंकि कल कल इसको मैंने नहीं नहलाया था, परसों भी नहीं नहाई थी क्योंकि अभी ठंड है ना, तो बच्चों को रोज़ रोज़ नहीं नहला देती हूँ। वैसे इसकी तेल की जो मालिश होती है, कपड़ा चेंज करना, वो तो रोज़ होता ही है, बस बाल धो के नहीं नहलाती हूँ। तो बस अभी बहुत अच्छी धूप है यहाँ पर। नीचे से आई हूँ ना तो धूप बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन इतनी तेज़ धूप है ना कि पाँच दस मिनट बाद फिर गर्मी लगने लगेगी। यहीं पर ही मैं नहला दूँगी अयांश को छत के ऊपर, क्योंकि हवा चल नहीं रही है। देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे कपड़े अभी सूखने के लिए डाल दिए हैं और अब मैं जा रही हूँ नीचे। तो बस फ्रेंड्स, मैं ना नीचे गर्म पानी लगा कर आई थी, तो अभी हो गया होगा, तो मैं ऊपर लेकर आती हूँ अयांश को नहलाने के लिए।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं ना अयांश को नहला रही थी और ना ये बहुत अच्छे से यहाँ पे नहा भी रहा था, रोता तो नहीं है लेकिन बहुत अच्छी धूप लग रही थी यहाँ पे, बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही थी। नीचे मैं जा रही थी ना, मेरे तो रोंगटे खड़े हो जा रहे थे, एकदम ठंड इतनी ज़्यादा है नीचे और ऊपर धूप की वजह से ठंड नहीं लग रही है। और ना मैं ना मुझे धूप बहुत पसंद है, खासकर ठंड में। कोई मुझे दिन भर बैठने के लिए बोलता है तो अगर बोलेगा ना तो मैं बैठ जाऊंगी। मुझे मैं जब अभी क्या है ना, इस सीज़न में खैर तो मैं नए घर पर आ गई हूँ, वहाँ पे मेरे एक या दो बजे तक मेरे पुराने घर पे धूप रहती थी और मैं एक से दो बजे तक मैं बाहर ही रहती थी। मुझे परवाह नहीं रहता था कि मेरा काम हुआ है कि नहीं, बस मैं घर में घुसती थी तो सिर्फ खाना बनाने के लिए और घर का काम तो मैं बाहर ही कर लेती थी। इसी तरह मैं यहाँ पर भी कर रही हूँ। मैं ना धूप में हम मैं रहती हूँ, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता है कि मुझे धूप में रहने से मेरी स्किन डल हो रही है, ख़राब हो रही है, सनटैन हो रहा है और हो भी गया है मेरा चेहरा ऐसा धूप की वजह से। लेकिन मैं क्या करूँ, नीचे जाती हूँ तो इतनी ज़्यादा ठंड लगती है ना, फिर मैं ऊपर आ जाती हूँ। नहाने के बाद देखिए अयांश के बाल भी सूख गए थे तो मैंने इसकी बालों की चोटी भी कर दी और ये नहा धो के फ्रेश हो गया है। अब बस थोड़ी देर खेलेगा फिर ये सो जाएगा। मैं ना आपको एक वीडियो में जूसर को दिखाई थी, जब मैंने नया लिया था तो उस टाइम बस मैंने दिखाया था, लेकिन उसमें इतने ज़्यादा कमेंट आए थे कि दी आप कैसी हो, आपने पूरा अच्छे से दिखाया नहीं, अच्छे से बताया नहीं, इसको यूज करके दिखाइए। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने तो वो नया लिया था उस टाइम तो दिखाई रही थी, अगर मैं पूरा डिटेल में बनाती तो मेरी वीडियो एक घंटे की हो जाती। तो मैंने सोचा कि अब एक एक प्रोडक्ट ना आपको मैं व्लॉग में दिखाऊंगी और बताऊंगी और इसे कैसे यूज करते हैं वो भी दिखाऊंगी।
ये अगारो का इलेक्ट्रिक सिट्रस जूसर है। इसमें आपको सभी तरह के सिट्रस फ्रूट के जूस आप निकाल सकते हो। इसमें मुझे दो फ़िल्टर मिला है, एक है ये ये एडजस्टेबल है। इसमें जो पल्प है, अगर आपको ज़्यादा पल्प चाहिए तो इसको ऐसे एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा इसको बस रोटेट करना है, उसके बाद इसको लगा देना है। अगर आपको कम पल्प चाहिए तो मतलब कि आप सेट कर सकते हो। उसके बाद ये स्टील का फ़िल्टर दिया गया है, इसको भी हम यूज कर सकते हैं, दोनों को साथ में या फिर अलग-अलग कर सकते हैं। मैं तो ज़्यादा स्टील वाला ज़्यादा यूज करती हूँ। और ये देखिए, ये इस तरह से इसमें छोटे-छोटे जो डॉट दिख रहे हैं ना, इसमें फिर आपको बहुत कम पल्प आपके जूस में रहेगा, बिल्कुल वो छन जाता है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये जो स्टील वाला है इसको भी इस तरह से फिट कर देना है और ये बहुत आसानी से बस उसको हम रख देंगे ना तो ये आराम से लग जाता है। इसमें कोई तामझाम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये देखिए, जैसे मैं लगा के दिखा रही हूँ ना, बस इसको वहाँ पे रखना है, उसके बाद ये सेट हो जाता है। उसके बाद ना मुझे इसी में स्टील वाला मैं ज़्यादा यूज करती हूँ और ये जो ब्लैक वाला फ़िल्टर है उसमें भी फ़ायदा है, उसमें भी दोनों हम यूज कर सकते हैं। अगर मैं स्टील वाला यूज करती हूँ ना तो उसमें हल्का पल्प भी जाता है और उसका जूस पीने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने वो वाला निकाल दिया है और ये है ना, मुझे इसके साथ दो कोन्स मिले हैं और ये दो प्लास्टिक के कोन्स है, बी पी ए फ्री है ये प्लास्टिक। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, एक छोटा कोन मिला है, एक बड़ा। अगर जैसे कि हमारा मौसमी या संतरा छोटा साइज का है तो छोटा वाला यूज करेंगे और बड़ा साइज का है तो बड़ा वाला। छोटे वाले के ऊपर ही बड़ा वाला लग जाता है। ये एल्यूमिनियम का ये हैंडल मिलता है और उसके साथ ये स्टेनलेस स्टील का पूरा बॉडी मिलता है। यहाँ पर जो ये गोल सा कटिंग देख रहे हैं ना, यहाँ पर हम अपना गिलास रख सकते हैं ताकि जूस इसी में गिरे। इसमें ना एक ये फ़ायदा है कि जब हम जूस निकालेंगे तो गिलास ना भी रखें ना तो हमारा जूस एक यहाँ पे अंदर जो टैंक है उसमें जमा हो जाता है। ये देखिए, इसे मैं टक करके थोड़ा सा नीचे करूँगी, ये देखिए तो ये नीचे गिरेगा और थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर दूँगी तो वो टैंक में जमा रहेगा। ये जो वायर है ये काफ़ी अच्छा है, लंबा है, बिल्कुल छोटा सा नहीं है। 350 वाट का ये आता है और ये 650 एम एल का ये इसका कैपेसिटी है, इसमें जमा हो जाएगा इसके टैंक में। जो उसके बाद हमें अगर कुछ भी समझ में नहीं आता है, ये मैनुअल बुक आता है अगारो की तरफ से, इसमें बहुत इजी तरीके से सब चीज़ समझाया गया है। ब्लैक और वाइट कलर का ये अगारो का जूसर मिलता है हमें, जिसमें दाने बिल्कुल ही पिसते नहीं हैं और जूस बहुत अच्छा निकलता है। इसमें रबर का जो ये ग्रिप दिया गया है ये पकड़ बनाए रखता है जो फर्श रहता है और ये बिल्कुल हिलता डुलता नहीं है जब ये चलता है, बिल्कुल स्मूथली ये चलता है। अब मैं दिखाती हूँ कि इसमें मैं कैसे जूस निकालती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने गिलास एक नीचे रख दिया है और इसकी जो टैंक का जिसमें निकलता है ना वो मैंने ऊपर कर दिया ताकि टैंक में ही जमा हो। मैंने एक लिया है आधा टुकड़ा और उसमें थोड़ा सा जो निकला रहता है ना नोक जैसा, उसमें मैंने रख दिया है। इसको बस हल्का सा प्रेस करना है, वायर को लगा के प्लग ऑन करके इसको बस हमें ना प्रेस करना है और इसको अच्छे से प्रेस करेंगे, दबाएंगे तो इसका सारा जूस मतलब बिल्कुल इतना सा भी नहीं रहता है। आपको मैं अभी दिखाऊंगी, बिल्कुल भी नहीं रहता और सारा जूस निकल जाता है। इसका पल्प और जो दाना रहता है इसमें पिसता नहीं है, इसकी वजह से कड़वापन इसमें ज़रा सा भी नहीं आता है और हमें ना फ्रेश जूस मिलता है। ये पूरा स्टेनलेस स्टील बॉडी है और इसका जो मोटर है वो कॉपर का है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसके छिलके मैंने दिखाया, बिल्कुल भी उसमें ना पल्प था ना कुछ रेशा वगैरह कुछ भी नहीं था। ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा नीचे किया टक करके और ये ना सारा जूस गिलास में आ गया है। मैंने दो संतरे लिए थे और ये देखिए मुझे जितना पीना था मैं पी ले रही हूँ क्योंकि अभी मुझे नीचे ठंड लग रही थी तो मैं ऊपर जा जाऊँगी और अयांश भी उठ गया था, इसी वजह से मैंने इतना ही निकाला और रख दिया। यहाँ देखिए बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा जूस मुझे मिल गया है, ना ही तो इसमें शुगर एडेड है और ना ही प्रिजर्वेटिव है। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये घर का है, ये सबसे अच्छी बात है। यहाँ पर इसको क्लीनिंग करने का तरीका भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं कैसे सफाई करती हूँ। सबसे पहले मैंने प्लग से वायर निकाल दिया है और ये देखिए टू थ्री स्टेप में ये पूरा साफ़ हो जाएगा। पहले तो मैं कोन को निकाल दूंगी और जो स्टील का फ़िल्टर मैंने यूज किया था वो प्लास्टिक का फ़िल्टर भी हम साथ में यूज कर सकते हैं, लेकिन उसकी आ, अगर आपको पल्प नहीं चाहिए तो। यहाँ पर देखिए ये जो टैंक है इसे भी मैंने निकाल दिया है और ये जो ऊपर का है, ऊपर का जो उसके कैप जैसी है वो भी मैं निकाल दूँगी। और थोड़ा मतलब इस ये जूसर को ना बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्के हाथों से बस इसको प्रेस करना है, ये अपने आप रोटेट हो जाने लगता है और जूस निकाल जाता है। यहाँ पर देखिए मैंने इसके हैंडल को सूखे कपड़े से पोंछ दिया है और ये बिल्कुल सूखा रहता है, इसको बस मैं साइड में रख दूँगी। इसमें और सफाई की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी के और जूसर में तो सफाई ज़्यादा वेस्ट हो जाता है हमारा जूस और सफाई करने में बड़ा झंझट होता है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कोन को मैंने बस पानी से धो दिया है, वो साफ़ हो गया है। और उसके बाद इसके जो कैप जैसा ढक्कन है उसे भी मैं साफ़ कर दूंगी पानी से। और इसका जो टैंक है ये काफ़ी अच्छा है, इसमें काफ़ी क्वांटिटी में जूस जमा भी हो जाता है अगर हम लोग गिलास में नहीं निकालते हैं तो। अब देखिए ये जो स्टील का फ़िल्टर था इसको मैं ना अच्छे से मांज देती हूँ।
और यहाँ पर ना देखिए, इसको हम अगर आपके घर में डिश वॉशर है तो ये इसके सारे पार्ट डिश वॉशर में भी वॉश होते हैं। ये प्लास्टिक का है लेकिन ये बीपीए फ्री है और सुखा के पानी जब निकल जाएगा तो सूखे कपड़े से पोंछ के रख देती हूँ। इतना बस काम रहता है। अब देखिए इस जूस को मैं पी लेती हूँ, इसमें थोड़ा सा मैंने काला नमक डाला था बस और कुछ नहीं।
ये प्रोडक्ट ना लेने से बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे ना कि लाइफ को इजी बना दिया, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना ये हमें डेली यूज होती ही होती है। मतलब कि बच्चे भी ना जैसे स्कूल गए तो मैं फटाफट दे देती हूँ उनको, फिर खाने में मौसम में या संतरे तो वो लोग साइड में भी रख सकते हैं। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ना बहुत ईजी। और नींबू फ्रेंड्स, नींबू नहीं है लेकिन इसमें हम नींबू का बहुत अच्छे से सारा जूस निकाल देता है जो, और मैं इसको तो यूज कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग बोलोगे कि आप प्रोडक्ट दिखा देते हो और लिंक नहीं देते हो, तो फ्रेंड्स ये आपको ना ऑनलाइन मिल जाएगा अमेज़न या फ्लिपकार्ट में, और लिंक भी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, तो आप लोग जरूर चेकआउट कीजिएगा।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बच्चे मेरे आ जाते हैं लगभग पौने तीन बजे और मैं ना कि, किचन में आ जाती हूँ, खाना बनाने लगती हूँ तो मेरा लगभग एक घंटे में ही खाना बन जाता है। सारी तैयारी तो मैं पहले ही करके रखती हूँ, लेकिन गर्मा गर्म खाना मैं थोड़ा लेट से ही बनाती हूँ ताकि बच्चे भी जैसे आते भी है तो उन लोग को कम से कम पंद्रह बीस मिनट तो लग जाते हैं कपड़े चेंज करने में, हाथ मुँह धोने में, इतना टाइम तो लग ही जाता है। और गर्म खाना रहता है ना तो ठंड में गर्म खाना खाने में ही अच्छा लगता है। नहीं तो पहले तो मैं ग्यारह बजे ही बनाया करती थी, लेकिन अभी लेट से बनाती हूँ। उसके बाद अभी लगभग दोपहर का टाइम हो रहा है, चार बजे का टाइम हो रहा था और देखिए अभी शाम भी हो गया है। लेकिन ना मुझे यहाँ पे कुछ ये जो चीज़ें आप देख रहे हो ना, वो चीज़ों की सफाई करनी थी। बच्चे चले गए थे ट्यूशन और घर में कोई नहीं था, बस अयांश था और यहाँ पर मेरे हस्बैंड भी है। और ये जो आईना है ना आप देख रहे हो, ये मेरे पुराने वाले घर पर था तो इसे भी मैंने वहाँ से मंगवाया था एक दो दिन पहले। और ये जो आप वाइट कलर का देख रहे हो ना, ये एक ऑर्गेनाइज़र है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हम रख सकते हैं। इसको भी मुझे साफ़ करना है क्योंकि वहाँ पे रखी हुई थी ना, जब हम कोई चीज़ यूज करते हैं तो उतनी गंदी नहीं होती है, जब हम रख देते हैं बंद रहता है घर तो वो और ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो इसकी मुझे सफाई करनी है। ये जो शीशा था उस वो साफ़ ही था, बस मैंने उसको थोड़े गीले कपड़े से पोंछ दिया है, जो धूल मिट्टी थी वो साफ़ हो गई है। उसे अभी ना लगाएंगे आदित्य के पापा, और उसे मैंने लगाने बोला है जो हमारा बेसिन था उसके ऊपर। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऑर्गेनाइज़र है ना, ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है। अभी आपको लग नहीं रहा है, लेकिन मैं इसे ना अपने पुराने वाले घर पे बाथरूम में रखा करती थी, लेकिन ये बाथरूम ऑर्गेनाइज़र के साथ साथ ये किचन में भी हम इसको रख सकते हैं, अपने कहीं आ, किसी भी एरिया में रख सकते हैं जहाँ पर मतलब कि इसको ना मल्टीपर्पज़ के तौर पे यूज कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि बाथरूम और किचन में रहे, क्योंकि ये बहुत कम स्पेस रह इसमें लेता है, क्योंकि इसकी चौड़ाई ज़्यादा नहीं है, इसकी लंबाई ज़्यादा है।
तो ये मतलब कि ऐसे स्पेस बहुत कम लेता है। ये फोर लेयर का है। तो अभी मैं इसको लगा कर भी आप सभी को दिखाऊंगी। ये बिल्कुल ना ब्लैक इतना गंदा हो गया था ना कि मैं क्या ही बताऊं। जब मैं इसको धो दी अच्छे से तो फिर पूरा नया जैसा चमकने लगा। और उसके बाद ना मुझे वो जो कोने में रखा हुआ है उसे भी धोना था, लेकिन मैं ना इसको ही धोते धोते शाम का टाइम हो गया था और शाम को मच्छर बहुत ज़्यादा आते और काटते भी है, तो इसी वजह से ना मैं यहाँ से उठ गई और अंदर चली गई थी कि बहुत ज़्यादा मच्छर आ गए थे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये ना पूरा साफ़ हो गया है और अभी मैं इसको लगा के भी दिखाऊंगी। और इसके नीचे वाले जो लेयर है ना उसमें छोटे-छोटे पहिए भी लगे थे चार, तो हम इसको हटा के क्लीन कर सकते हैं अगर हम जहाँ पर भी रखते हैं। तो यहाँ पर इसको आप ना बहुत देखे भी होंगे, ये अमेज़ोन में मिल जाता है ये ऑर्गेनाइज़र अगर आप सर्च करोगे तो। और इसमें हम डेकोरेटिव आइटम भी रख सकते हैं या फिर मेकअप का सामान भी इसमें रख सकते हैं, या फिर किचन में जो बोतल वगैरह है लंबे लंबे उसे भी इसमें हम रख सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें मैं तो इसमें सारा बाथरूम का चीज़ें रखती थी, शैम्पू, मेरे जितना भी स्किन केयर वगैरह सब चीज़ मैं इसमें रख दिया करती थी। और ना ये किसी भी बाथरूम में बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड लुक आता है क्योंकि ये वाइट कलर का है इसी वजह से। और यहाँ पर मुझे एक और बात याद आ रही है, आप ना बहुत ज़्यादा मुझसे हर वीडियो में लगभग पूछते ही थे पहले, जब जब मैं वो मिरर जिस वीडियो में दिखता था ना उसके बारे में कि मैंने वो कहाँ से लिया है। तो फ्रेंड्स वो मैंने अमेज़ोन से लिया है। और अगर आपको भी वो मिरर पसंद आता है ना तो अमेज़ोन में अगर आप सर्च करोगे mirror wall hanging with storage तो आपको ना वही वाला मिरर सबसे फ्रंट में आ जाएगा। वाइट कलर का है तो सभी वॉल पे वो भी सेट हो जाता है और प्लस उसमें स्टोरेज है और वो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए मेरे दोनों बच्चे ट्यूशन से भी आ गए। और हाँ, वो जो उस मिरर में दिया गया है ना स्पेस स्टोरेज के लिए, उसमें मैं बहुत सारा सामान रख देती हूँ और वो दिखता भी नहीं है। और उसमें ना आ, मतलब हर चीज़ रखने का है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हो साइड में उसके जैसे। यहाँ पर देखिए ये जो ऑर्गेनाइज़र था इसे मैंने सेट कर दिया है और ये कितना अच्छा लग रहा है, धुलने के बाद बिल्कुल साफ़ हो गया है। और ये जो कोना वाला है ना इसे मैं कल पक्का धो दूँगी। और अभी।
तो फ्रेंड्स इस वाले जगह पे लगाएंगे ये बेसिन के ऊपर। ये देखिए फ्रेंड्स।
देखिए अभी शाम हो गया है और छत के ऊपर ना मेरे कुछ कुछ कपड़े थे, वो मैं लेने के लिए आ गई हूँ क्योंकि मतलब कैसे ठंडक आ जाएगी तुरंत ही। और देखिए मेरे अयांश का ना सॉक्स वगैरह मैंने सब यहीं पे सूखने के लिए दे दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये मैंने बहुत अभी शाम को ही धोई थी और शाम को ही मतलब कि सूखने के लिए दी थी, सूख गया है। और फ्रेंड्स देखिए अभी मैं जा रही हूँ नीचे और आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिएगा। Bye bye.